Hello and welcome to AFS classes. AFS classes में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम करेंगे जून की Best 300 का सीरीज़ का पार्ट 4। इस वीडियो के अंदर जून के लास्ट वीक की सारी current affairs कवर हैं, सारी इंपॉर्टेंट current affairs के अंदर कवर होंगी, तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये भी पढ़ के जाएंगे तो आपके मोस्टली अच्छे स्कोर आएगा एग्ज़ाम्स के अंदर। अगर आप SSC, बैंक या फिर रेलवे की तैयारी कर रहे हैं या फिर ऐसा एग्ज़ाम जिसके अंदर current affairs मेन पार्ट है, तो आप इस वीडियो को देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। इस वीडियो के अंदर आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखेंगे और आप मुझे इस वीडियो को लाइक करके सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं तो वीडियो की रीच बढ़ जाती है, ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है। तो आप अगर लाइक कर रहे हो वीडियो को तो ये शेयर के बराबर है, तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं आगे ऐसी videos बनाता रहूँ। तो चलिए आज शुरू करते हैं। पहले हमारे इंपॉर्टेंट डेज यानी महत्वपूर्ण दिन। पहला हमारा वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे, ये कब मनाया जाता है? 21 जून को। हाइड्रोग्राफी का मतलब क्या होता है? ये होती है साइंस की एक स्टडी करना, वाटर बॉडीज़ की स्टडी करना, यानी कि मतलब इसके अंदर हम रिवर्स, सीज और ओशियंस की मैपिंग करते हैं और उनकी स्टडी करते हैं कि वो कितनी फैली हुई है, कैसा उनका स्ट्रक्चर है, कहाँ कहाँ वो जाती है, तो उसकी स्टडी करते हैं इसके अंदर। इसकी थीम क्या है? हाइड्रोग्राफी इनेबलिंग ऑटोनॉमस टेक्नोलॉजी, ये इसकी थीम है। अगला है वर्ल्ड म्यूजिक डे, ये कब मनाया जाता है? 21 जून को। अगला है twenty fifth national reading day, ये कब मनाया जाता है? 19 जून को। इंटरनेशनल विडोज डे कब मनाया जाता है? 23 जून को। ये विडो का मतलब क्या होता है? विधवा, जिनके मतलब हस्बैंड्स की डेथ हो जाती है उन्हें कहते हैं विडो। अगला है इंटरनेशनल ओलंपिक डे, ये कब मनाया जाता है? 23 जून को। आगे चलते हैं, आगे हमारा day of seafarers day, ये कब मनाया जाता है? 25 जून को। सी फेयरर्स का मतलब क्या होता है? नाविक। इसकी थीम क्या थी? सीफेयरर्स आर की वर्कर्स। अगला है पासपोर्ट सेवा दिवस मतलब पीएसडी, इसे कब मनाया जाता है? 24 जून को। अगला है international day against drug abuse and illicit trafficking, ये कब मनाया जाता है हमारा? 26 जून को। मतलब ड्रग्स की जो तस्करी होती है ये इलीगल होती है, एक देश से दूसरे देश ले आना, इससे सज़ा भी होती है, बहुत जगह एयरपोर्ट पे पकड़ लेते हैं, इसलिए नारकोटिक टीम्स भी बना रखी थी स्पेशली एयरपोर्ट्स पे ड्रग ट्रैफिकर्स को पकड़ने के लिए। इसकी थीम क्या थी? Better known for the better care, better knowledge for better care. अगला है micro small and medium size enterprises यानी एमएसएमई, इसको शॉर्ट में एमएसएमई भी कहते हैं। इसका दिन कब होता है? 27 जून को। अगला है पीएस माला होनबिस बर्थ एनिवर्सरी, ये कब थी? 29 जून को। इसको नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे भी मनाया जाता है, इनके नाम पे मनाया जाता है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे।
अगला है हमारा ऑर्बिचुअरीज। इसके अंदर हमारे जितने भी फेमस पर्सनैलिटी होती है उनकी डेथ होती है उसको कवर किया जाता है। पहला हमारा स्क्वाड्रन लीडर परवेज रामसाज जी, रिटायर्ड जो हो चुके हैं, वो अभी रिसेंटली डेथ हुई है। उनको क्या मिला था? परमवीर चक्र मिला था। अगला क्वेश्चन है हमारा veteran journalist freedom fighter Dinu Ranadive, इनकी भी अभी रिसेंटली डेथ हो गई है। Former left arm spinner legend Rajinder Goel, इनकी भी रिसेंटली डेथ हुई है। American movie producer Steve Bing, ये भी अभी डेथ हो गई इनकी भी recently. Veteran journalist former MP Vishwa Mohan Gupta, इनकी भी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। आगे चलते हैं, फॉर्मर इंडियन शूटर है पूर्णिमा जनाने, इनकी भी अभी डेथ हो गई है कैंसर की वजह से, बयालीस साल की थी। अगला है former Karnataka basketball player K Raghunath, इनकी भी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। और हॉलीवुड डायरेक्टर जोएल स्क्यूमैचर, इनकी भी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। और तृणमूल कांग्रेस के एमएलए तमोनाश घोष, इनकी भी रिसेंटली डेथ हो गई है साठ साल की एज में। और तृणमूल कांग्रेस कहाँ पर है अभी इनकी सरकार? वेस्ट बंगाल में। कौन है वहाँ के सीएम? ममता बनर्जी। आगे चलते हैं, अब चलते हैं अपने क्वेश्चंस के सेक्शन पे। इन क्वेश्चंस के अंदर मैंने अभी आंसर मार्क नहीं कर रहे हैं, मैं आंसर रीड करने के बाद, क्वेश्चन को रीड करने के बाद उसके बाद आंसर मार्क करूँगा। तो आप इसको एज अ क्विज भी देख सकते हैं, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं। अगर आपका स्कोर सिक्सटी अबव रहा ये सारे क्वेश्चंस के अंदर, तो इसका मतलब आपकी प्रिपरेशन अच्छी है, नहीं तो आपको अभी थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। और बाकी आप ये बार बार अगर वीडियो को देखोगे तो आपको ये सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, अभी कोविड नाइन्टीन के माइल्ड पेशेंट्स के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किस मेडिसिन को मंजूरी दे दी है? किसको दी है? फेविपायरावीर को। इससे पहले रेमडेसिविर को कहा था, उससे पहले फिर क्या कौन सी थी? हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन। तो ये सारी इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं, ये आपको याद होनी चाहिए। अब है इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? इक्कीस जून को। और इसकी थीम क्या थी? Yoga at home and yoga with family. और हर साल यूनाइटेड नेशन भी इसकी एक अलग थीम देता है। उनकी थीम क्या थी? Yoga for health, yoga at home. तो ये दोनों थीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों आपको याद होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी स्टेट है जिसने अपना एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है टी एस वेदर नाम से, जो कि वेदर की कंडीशन बताएगा वहाँ के रहने वाले लोगों को। किसने लॉन्च करी है? तेलंगाना ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, peace prize of the German book trade ये मिला है ग्लोबल जस्टिस के लिए कई दशकों तक काम करने के लिए इशू पे। किसको मिला है ये? अमर्त्य सेन को। अगला क्वेश्चन हमारा, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने कितने खेलो इंडिया सेंटर्स यानी के आई सी सेंटर्स बनाए हैं अलग अलग ज़िलों में, मतलब डिस्ट्रिक्ट में इंडिया के, कितने बनाए हैं? वन थाउजेंड। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ट्रांसफॉर्म फोरम ने अभी 24 जून को किसके साथ कोलैबोरेट किया है जिससे कि वो डीकार्बोनाइजेशन ट्रांसपोर्ट लाएंगे इंडिया के अंदर? किसके साथ कराइए? नीति आयोग के साथ। अब नीति की फुल फॉर्म क्या है? National institute for transforming India. ये इंडिया का थिंक टैंक है, जितनी भी सारी योजनाएं होती हैं जो इंडिया के लिए बेनिफिशियल हैं या इंडिया के लिए डेवलप कर सकती है इंडिया को, उसकी सारी जो भी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर जितनी भी स्कीम्स हैं यही फॉलो करते हैं इनको ही और यही ऑर्गेनाइज करती है उन सारी स्कीम्स को। अगला क्वेश्चन है, अ लाइन ऑफ क्रेडिट यानी एलओसी ये किस कंट्री को मिला है? एग्जिम बैंक के द्वारा, मतलब export import bank of India के द्वारा 20.10 मिलियन डॉलर का लोन। एलओसी मतलब लाइन ऑफ क्रेडिट, मतलब ये लोन दिया है किस कंट्री को? एग्जिम बैंक ने। किसको दिया है? निकारागुआ को। अगला क्वेश्चन है, अभी director general of national science foundation यानी एनएसएफ के कौन बने हैं? कौन बने हैं? सेथुरमन पंचनाथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन यानी आईटीएफ के मेंस प्लेयर पैनल के लिए किसको रिप्रेजेंट करा गया है? एशिया ओशेनिया जोन के लिए किसको करा है? निकी पूचनाचा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट है जिसने मुख्यमंत्री श्रमिक योजना लॉन्च करी है अर्बन स्किल्ड वर्कर्स के लिए? अर्बन अनस्किल्ड वर्कर्स के लिए। फुल फॉर्म क्या है श्रमिक की? शहरी रोजगार मंजूरी फॉर कामगार। किसने लॉन्च करी है? झारखंड ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, वो कौन सी गवर्नमेंट है जिसने एक स्कीम लॉन्च करी है एक टू खेलो एक टू पढ़ो? उसका मतलब क्या है? प्ले लिटिल स्टडी लिटिल। किसने लॉन्च करी है? त्रिपुरा ने। अगला क्वेश्चन है, अभी हेट्रो फार्मास्यूटिकल्स ने एक जेनरिक वर्जन निकाला है रेमडेसिविर का मार्केट के अंदर, इंडिया की मार्केट के अंदर, उसका नाम क्या रखा है? क्या रखा है? कोवी फोर। अगला क्वेश्चन है, अभी जिम्बाब्वे के लिए इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर कौन बने हैं? कौन बने? विजय खंडूजा।
अब देख लेते हैं प्रधानमंत्री ने जो अभी गरीब कल्याण रोजगार अभियान जो लॉन्च किया है माइग्रेंट वर्कर्स के लिए, उसकी हाईलाइट्स क्या क्या हैं, उसके मेन मेन आपको हाईलाइट्स बता देता हूँ जो जो उसके अंदर से क्वेश्चन बन सकते हैं। क्या है, एक तो जिस स्टेट के अंदर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा माइग्रेंट लेबर्स आए हैं उनके लिए ये, उन स्टेट्स के लिए जिनके अंदर पच्चीस हज़ार से ज़्यादा माइग्रेंट रिटर्न ही हैं, मतलब वहाँ पे आए हैं पच्चीस हज़ार से ज़्यादा माइग्रेंट्स मजदूर। अभी करंटली छः स्टेट्स के लिए अप्लाई करा गया है इसे, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा। इसके अंदर 125 डे तक काम होगा और 116 डिस्ट्रिक्ट के अंदर काम होगा। छः स्टेट्स के अंदर माइग्रेंट वर्कर को जॉब मिलेगी अपने ही होम स्टेट के अंदर। और क्या है, इस कैंपेन के अंदर 25 तरह के अलग अलग काम होंगे जिससे कि रूरल डेवलपमेंट होगी। और इसके अंदर 12 तरह की मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व हैं, जैसे कि rural development, Panchayati Raj, transport mines, drinking water, environment, railways, petroleum, new and renewable energy, border roads, telecom and agriculture. ये सारी मिनिस्ट्रीज़ के अंदर इवॉल्व है और यही सारी मिनिस्ट्रीज़ क्या होंगी, जॉब देंगी इन सारे माइग्रेंट वर्कर्स को। अगला क्वेश्चन है हमारा, अभी किस स्पेस एजेंसी ने अपना पहला liquid cooling and heating garment बनाया है स्पेस ह्यूमन फ्लाइट के लिए? इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, एल सी एच जी। किसने बनाया ये? इसरो ने। इसरो की फुल फॉर्म क्या है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है, स्पेस एजेंसी है। और जाक्सा कहाँ की है? जापान की। नासा कहाँ की है? अमेरिका की। रॉसकॉस्मोस कहाँ की है? रशिया की। आगे चलते हैं। अभी कौन सी कंपनी है जिसने अपना एक आयुर्वेदिक मेडिसिन लॉन्च किया कोरोनिल एंड स्वसारी कोविड नाइन्टीन ट्रीटमेंट के लिए? किसने लॉन्च करी है? पतंजलि ने। और आपको पता ही होगा इस पर भी कंट्रोवर्सी हुई थी कि आयुष मंत्रालय ने कहा था कि ये कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन नहीं है, इस पर कोई ट्रायल नहीं हुआ है अभी। और पतंजलि वाले कह रहे थे कि इस पर ट्रायल हुआ है, हमने सौ लोगों पे क्लिनिकल ट्रायल कराया है। तो इसको अब मंजूरी दे दी गई है, मगर इसको एज अ वैक्सीन नहीं दी है, इसको as a COVID nineteen management दी है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक कोरोना की वैक्सीन के तौर पे इसको मंजूरी नहीं मिली है अभी, इसको मंजूरी मिली है कोरोना के मैनेजमेंट के लिए। नाम में ही मतलब हेर फेर है बस, बाकी तो मोस्टली एक तरह से ट्रीटमेंट ही मान सकते हैं आप इसको। अगला क्वेश्चन है, which I I T institute has developed a receiver chip Dhruv? किस आई आई टी इंस्टीट्यूट ने एक चिप बनाई है जिसका नाम रखा है ध्रुव, जो कि स्मार्टफोन्स के लिए है, कि वो अलग-अलग लोकेशंस को और रूट्स को अपनी कंट्री के अंदर ढूंढ सकते हैं उस चिप से हम। किसने बनाई है? आई आई टी बॉम्बे ने। ध्रुव आपको पता होगा, ध्रुव तारा, जिसको हम पोल स्टार भी कहते हैं, और वो लोकेशन पता करने काम आता है, तो उसी से इंस्पायर्ड होकर इसका नाम रखा है ध्रुव, क्योंकि ये भी क्या करती है, लोकेशन फाइंड करने में हेल्प करती है।
आगे चलते हैं, वो कौन सी गवर्नमेंट है जिसने इंदिरा रसोई योजना लॉन्च करी है? किसने लॉन्च करी है? राजस्थान ने। अगला क्वेश्चन है, युक्ति 2.0, युक्ति की फुल फॉर्म क्या है? Young India combating Covid with knowledge technology and innovation. ये किस मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है? किस मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है? Ministry of human resource development. अगला क्वेश्चन हमारा, एक पोल के अकॉर्डिंग, सोशल मीडिया पे एक पोल के अकॉर्डिंग विस्डन इंडिया ने करा था जो, कौन ग्रेटेस्ट इंडिया बैट्समैन है पचास साल का, लास्ट पचास साल के अंदर कौन है? राहुल द्रविड़। ये एक पोल कंडक्ट किया था विजडन इंडिया ने कि जिसके अंदर पूछा था कि लास्ट पचास ईयर में से सबसे बेस्ट टेस्ट प्लेयर कौन है इंडिया का, तो उसके अंदर सबसे ज़्यादा वोट किसको आए थे? राहुल द्रविड़ को। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री ने अपनी पहली video navigation satellite system launch किया है, बीडीएस सिस्टम, किसने करा ये? चाइना ने। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी स्टेट है जिसने अपना first prize under e panchayat पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी जीता है? किसने जीता है? हिमाचल प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ministry of skill development and entrepreneurship यानी एमएसडीई ने अभी किस कंपनी के साथ कोलैबोरेट किया है जिसके अंदर वो दो स्कीम लॉन्च करेंगे जिनका नाम है स्किल बिल्ड रेजेनाइट और स्किल बिल्ड इनोवेशन कैंप। किस कंपनी के साथ कराए? आईबीएम के साथ। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी कंट्री है जिसने ntpc को एक कॉन्ट्रैक्ट दिया है जिसके अंदर वो 500 मेगावाट का सोलर पार्क बनाएंगे? किसने दिया है? माली ने। और ntpc के फुल फॉर्म क्या है? National thermal power corporation. National thermal power corporation ये इंडिया की वो है पावर जनरेशन कंपनी है, ये इलेक्ट्रिसिटी बनाती है। मोस्टली जो 50% से ऊपर इंडिया की जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी होती है ये यहीं से आती है। अगला क्वेश्चन, यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने अभी दो ब्रिजेस का इनॉग्रेशन करा है जिनका नाम है देविका और पुनेजा। ये किस स्टेट में है? किस स्टेट में है? जम्मू कश्मीर में। विद्युत वितरण कंपनी ने अभी किस स्टेट के अंदर एक स्कीम लॉन्च करी है? निष्ठा विद्युत मित्र स्कीम वुमेन एम्पावरमेंट के लिए। किसके अंदर करी है? मध्य प्रदेश के अंदर। अगला क्वेश्चन है, यूनियन कैबिनेट ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट का स्टेटस दे दिया कुशीनगर एयरपोर्ट को, ये किस स्टेट में लोकेटेड है? किसके अंदर है? उत्तर प्रदेश के अंदर। अगला क्वेश्चन है, union health minister doctor Harshvardhan ने अभी एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के साथ, तो इसका नाम क्या है? क्या नाम है इसका? ई ब्लड सर्विसेज। ये किसके लिए करा है? एक्चुअली ब्लड डोनेशन के लिए करा है। किसके अंदर आप बता सकते हो कि आपके घर एम्बुलेंस आ जाएगी और आपको अपने घर पे ही ब्लड डोनेट कर सकते हो। ये इसलिए करा गया क्योंकि लॉकडाउन के अंदर ब्लड डोनेशन की अमाउंट बहुत कम हो गया था, क्योंकि लोग बाहर नहीं जा पा रहे थे ब्लड डोनेशन डोनेशन करने के लिए। तो ये ब्लड डोनेशन की एक स्कीम बनाई है जिससे कि ब्लड डोनेशन होता रहे और लोग भी इसमें और अपना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। तो इसलिए घर घर जाकर ब्लड डोनेशन करने की ये स्कीम बनाई है और ये ऐप बना दिया है कि आप अगर ब्लड डोनेशन करना चाहते हो तो आप जाकर इस ऐप पर रजिस्टर कर सकते हो, अपना एड्रेस डाल सकते हो। वहाँ पे आपको सारी डिटेल फिल करने के बाद आपके घर पर आ जाएंगे और आप अपना ब्लड डोनेशन कर पाओगे। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की पहली योगा यूनिवर्सिटी इंडिया से बाहर जिसका नाम है वायु, वो किस सिटी के अंदर बनाई गई है? किस सिटी के अंदर बनाई गई? लॉस एंजलिस के अंदर। अगला क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट और रिलायंस जियो टीवी ने मिलकर एक एग्रीमेंट कराया है जिसके अंदर वो बावन लाख बच्चों को पढ़ाएंगे, गांव के बच्चों को। किसके साथ कराए? हरियाणा के साथ। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी कंट्री है जिसने सदस्यता ज्वाइन करी है यूएन आर्म्स ट्रेड ट्रीटी की, जो कि एक रेगुलर आर्म सेल्स की एक पैक्ट है, मतलब एक एजेंसी है जो कि सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है। किसने कराई? चाइना ने। अगला क्वेश्चन है, कौन सी फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 1920 का टाइटल जीता है? किसने जीता है? लिवरपूल ने, एक फुटबॉल क्लब है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट है जिसने लॉन्च करी है मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार स्कीम? किसने लॉन्च करी है? त्रिपुरा ने। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सा एयरपोर्ट है जो फर्स्ट एयरपोर्ट बन गया है एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम जिसके अंदर आ चुका है, मतलब ए डब्ल्यू एम एस किसके अंदर आ चुका है? केम्पे गौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अंदर। अगला क्वेश्चन है, अभी पहली फीमेल प्रेसिडेंट कौन बनी है एमसीसी की, यानी मेलबर्न क्रिकेट क्लब की? 233 साल में पहली बार हुआ है। कौन बनी है? क्लेयर कॉन्नोर। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा है जो ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है 45 एडिशन का टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के लिए? किसको चुना गया है? प्रियंका चोपड़ा और अनुराग कश्यप को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने अभी लॉन्च किया है कैंपेन जिसका नाम है नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल? किसने लॉन्च किया है? नीति आयोग ने। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी कंट्री है जो कि प्लान कर रही है अपना परमानेंट मिलिट्री बेस बनाने का इंडियन ओशियन के अंदर मार्च 2021 तक? कौन? ईरान कर रही है। अगला क्वेश्चन है, किस स्टेट के हेल्थ मिनिस्टर को अभी इनवाइट करा गया है यूनाइटेड नेशन में पार्टिसिपेट करने के लिए discussion on world public service day? किसको करा है? केरला के हेल्थ मिनिस्टर को। इनका नाम क्या है? के के शैलजा।
अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी स्टेट है जिसने रिसेंटली अभी सिक्स फ़ेज़ लॉन्च किया हरित हरम प्रोग्राम का? किसने करा है? तेलंगाना ने। अगला क्वेश्चन है, कौन ऑथर है इस बुक के? Too much and never enough के। कौन है? मैरी ट्रंप। अगला क्वेश्चन है, अभी कौन से बैंक ने उडमा टेक्नोलॉजी के साथ एक लॉन्च किया डिजिटल वॉलेट जिसका नाम क्या रखा है? युवा पे। किसने करा है? येस बैंक ने। येस बैंक भी अभी बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि पता है आपको बैंकरप्ट हो गया था ये, इसको फिर SBI ने इसके 49% शेयर खरीदे थे, तो उसके बाद ये जब रिवाइव हो पाया है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है येस बैंक से रिलेटेड, तो ये आपको याद ही होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्विस नेशनल बैंक के द्वारा वार्षिक banking आंकड़ों के अनुसार 2019 के अंत तक स्विट्जरलैंड के बैंकों में भारतीय नागरिकों तथा कंपनियों के जमा धन के मामले में भारत कौन से स्थान पर रहा है? कौन से स्थान पर रहा है? 77 पे। और इसके अंदर ब्रिटेन पहले नंबर पर रहा है, दूसरे नंबर पे अमेरिका, उसके बाद वेस्ट इंडीज़ तीसरे पे, चौथे पे फ्रांस, पाँचवें पे हांगकांग। भारतीय नागरिकों की 5.8% गिर गई है इन्वेस्टमेंट इसके अंदर, और स्विस बैंक के अंदर जमा धनराशि जो है बस 0.06% है इंडियंस की अगर सारी मिला लें तो। 15 देश हैं, अगर जो टॉप 15 देश हैं उनकी हिस्सेदारी मिलाएं तो टोटल 75% उनका ही जमा है स्विस बैंक के अंदर पैसा। और 30 बैंकों को, 30 देशों को मिलाएंगे तो उसके अंदर 90% जो भी सारा हिस्सा है स्विस बैंक के अंदर वो टॉप 30 देशों का ही है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अभी कौन सा प्लान लॉन्च किया है जिससे कि इंडस्ट्रीज के अंदर फ्रेश इन्वेस्टमेंट और बढ़ जाए? क्या नाम है उसका? महापरवाना। यह भी एक स्कीम लॉन्च करी जिससे कि इन्वेस्टमेंट बढ़ जाए। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी दो कंट्री हैं जो कि 2023 women's world cup football tournament host करेंगी? कौन सी है? Australia and New Zealand. अगला क्वेश्चन है, thirty six Asian summit virtually कहाँ, किस देश में मनाया जाएगा? किस देश में समिट ये होगा हेल्ड? वियतनाम में। अगला क्वेश्चन है, इंडियन नेवी ने अभी advance anti torpedo decoy system बनाया है, उसका नाम क्या है? क्या है इसका नाम? मारीच। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी स्टेट है इसने गोधन न्याय योजना लॉन्च करी है? किसने करी है? छत्तीसगढ़ ने। अगला क्वेश्चन है, I R D A I ने एक 9 मेंबर वर्किंग ग्रुप बनाया है, उसके चेयरमैन कौन होंगे जो कि ड्रोन इंश्योरेंस के लिए बनाया गया है? कौन होंगे? Anjan Dey. I R A D I आपको पता होना चाहिए, ये रेगुलेटरी एक।
अगला क्वेश्चन है, एनजीटी ने एक कमेटी बनाई है, उसके चेयरमैन कौन होंगे जो कि इन्वेस्टिगेट करेगी आसाम के अंदर जो ऑयल वेल के अंदर आग लगी थी, ऑयल इंडिया लिमिटेड का जो कुआँ था तेल का, उसके अंदर आग लगी थी, उसको इन्वेस्टिगेट करेगी। उसके हेड कौन होंगे? कौन होंगे? बीपी काटके। एनजीटी क्या? नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, इसकी फुल फॉर्म है एनजीटी की। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सा स्टेट है जो आदर्श पुलिस स्टेशन स्कीम लॉन्च करेगा 1 जुलाई को? कौन सा है वो? छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन है, World's Athletic has launch which online tool to track qualification process for next year Olympic Games? क्या है उसका नाम? रोड टू टोक्यो। ये एक ऑनलाइन टूल है। अगला क्वेश्चन है, first women chief secretary of Punjab कौन बनी है? कौन बनी है? विनी महाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस स्पेस एजेंसी नासा ने अनाउंस करा है कि वो अपना हेडक्वार्टर जो उनका मेन वॉशिंगटन में, वॉशिंगटन डीसी के अंदर, अमेरिका के अंदर, उसका नाम किसके नाम पे रखेगी? किसके नाम पे रखेगी? मैरी डब्ल्यू जैक्सन, इनके नाम पे रखेगी। अगला क्वेश्चन है, सुदर्शित दादा दादी नाना नानी अभियान जो कि नीति आयोग के साथ कोलैबोरेट करके बनाया गया है, किस ऑर्गेनाइजेशन ने कराई? पिरामल फाउंडेशन। अगला क्वेश्चन है, कौन सी मिनिस्ट्री है जो कि सेलिब्रेट करेगी संकल्प पर्व 28 जून से 12 जुलाई तक? कौन सी करेगी वो? Ministry of culture. अगला क्वेश्चन है, माइकल मार्टिन जो कि अभी नए प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर बने हैं, किस कंट्री के? किस कंट्री के बने? आयरलैंड। अगला क्वेश्चन है, वो कौन से इंडियन एम्पायर हैं जो कि आईसीसी एलीट पैनल के अंदर आए हैं 2020-21 के अंदर? कौन है? नितिन मेनन। अगला क्वेश्चन है, लाजरस चाकवेरा यह भी कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं? किसके बने? मालावी के। अगला क्वेश्चन है, कौन सी स्टेट है जिसने किल कोरोना कैंपेन लॉन्च किया है 1 जुलाई से, जिससे कि वो कोरोना वायरस के स्प्रेड को रोक सकें? किसने करा है? मध्य प्रदेश ने। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सा बैंक है जिसने स्वावलंबन क्राइसिस रिस्पांस फंड बनाया जिससे कि एमएसएमईज और ट्रेड प्लेटफॉर्म्स को फ़ायदा हो? किसने करा है? सिडबी ने। अगला क्वेश्चन है, वो कौन सी गवर्नमेंट है जिसने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया, प्रोजेक्ट प्लेटिना, एक प्लाज्मा थेरेपी ट्रायल है ये कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए। किसने कराई? महाराष्ट्र ने। Thank you आपका वीडियो देखने का। वीडियो हम यही ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ चैनल को शेयर कीजिए, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिले और हम ऐसे वीडियोस बनाते रहें। Thank you आपका वीडियो देखने का।